And welcome to commerce lectures. I am Neha. आज का हमारा टॉपिक है social responsibility क्या होती है और उसके टाइप्स क्या हैं। चैप्टर है हमारा bcom का social responsibility and ethics. तो देखते हैं social responsibility क्या चीज़ है। Obligation of business toward society, यानी बिजनेस की कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं सोसाइटी की तरफ, वो सारी होती है social responsibility. Business earn profit by using society's resources. सबको पता है बिजनेस जो है प्रॉफिट कमाती है, कैसे कमाती है? सोसाइटी के रिसोर्सेज यूज़ करके। जैसे कि हम सोसाइटी में लेबर्स, वर्कर्स यूज़ करके, उनकी कैपिटल यूज़ करके, ठीक है, इन सबसे जो है सोसाइटी से पैसा कमाती है। सो बिजनेस की कुछ जिम्मेदारियां बनती है सोसाइटी के लिए, उसको सोसाइटी के लिए कुछ तो करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि हमारे एनवायरनमेंट का ध्यान रखना चाहिए, पोल्यूशन नहीं फैलाना चाहिए, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। So businessman should take decisions which is in the best interest of society. So जब बिजनेसमैन कोई भी डिसीजन ले तो ऐसा डिसीजन लेना चाहिए जो सोसाइटी के इंटरेस्ट में हो, यानी सोसाइटी की वेलफेयर में हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। काइंड्स ऑफ social responsibility के टाइप्स क्या हैं? सबसे पहला है इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, यानी एक ऐसी एक्टिविटी है जिसके थ्रू पैसा कमाया जाता है। और बिजनेसमैन का मेन एम क्या होता है? प्रॉफिट कमाना ही होता है, पैसे कमाना ही होता है, तभी बिजनेस चालू करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है कि बिजनेस को या बिजनेसमैन को सिर्फ ये नहीं देखना है कि उसे प्रॉफिट ही प्रॉफिट बढ़ाना है, नहीं, सिर्फ प्रॉफिट कमाना मेन एम नहीं होना चाहिए, लेकिन उसको क्या करना चाहिए, ऐसे डिसीजंस लेने चाहिए जिससे कि क्या हो, हमारे एनवायरनमेंट, पीपल और सोसाइटी पे कोई भी बुरा इम्पैक्ट ना पड़े। नेक्स्ट है आपका लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये क्या कह रहा है? गवर्नमेंट ने कुछ लॉज, रूल्स, रेगुलेशन बनाए हैं बिजनेसेस के लिए। सो बिजनेसमैन को क्या करना है, एक सोशली रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न की तरह बिहेव करना है, ठीक है। यानी कि अबाइड बाय का मतलब है फॉलो करने हैं सारे rules and regulation and laws जो भी बनाए गए हैं गवर्नमेंट ने, ठीक है, कुछ भी इलीगल काम नहीं करना है। नेक्स्ट है एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका क्या मतलब है? It includes the behaviour of firm that is expected by the society and is not defined by law. यानी ये चीज़ लॉ में नहीं लिखी गई है एथिकल बिहेवियर जो है, बल्कि ये कैसा बिहेवियर है जो सोसाइटी हमसे एक्सपेक्ट करती है, ठीक है। तो बिजनेसमैन को क्या करना है, हमें जो है फेयर और एथिकल मैनर में काम करना है, यानी हमें कुछ ऐसा नहीं करना है जिससे हमारी सोसाइटी को नुकसान हो। जैसे कि अगर हम वेजेस दे रहे हैं अपने एम्प्लॉयज़ को तो फेयर वेजेस देनी है, ये नहीं कि भाई एकदम से उनको थोड़ा थोड़ा पैसा दे के और बहुत सारा काम करवाए जाओ। नेक्स्ट है डिस्क्रिशनरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका क्या मतलब है? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वॉलंटरी होती है, यानी बिजनेसमैन की अपनी खुद की इच्छा है कि वो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करे या ना करे, कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है। एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि डोनेशन देना, चैरिटी करना, है ना, ये सभी चीज़ें। सभी वीडियो खत्म हुआ है आपका। Thanks for watching this video.